ओम नमः शिवाय, जय श्री महाकाल, हर हर महादेव। दोस्तों 30 वर्षों बाद शनि जो है अपनी स्वयं की राशि कुंभ में प्रवेश कर रहे हैं और इसका जो प्रभाव है वो अभी से शुरू हो चुका है, क्योंकि 17 जनवरी 2023 से वो हमारी स्थिति में आएगा, उसकी स्थिति में आएगा, लेकिन उसके जो प्रभाव है वो अभी से शुरू हो चुके हैं। तो आपकी राशि के जातकों पर इस शनि के परिवर्तन से और इस 30 सालों के बाद अपने राशि परिवर्तन से आपकी राशि के जातकों पर क्या प्रभाव होगा, अच्छा होगा, बुरा होगा, हमें क्या करना होगा, सभी चीज़ों पर आज विस्तार से हम इस वीडियो में जानेंगे। लेकिन उससे पहले एक छोटा सा निवेदन मैं आपसे करना चाहता हूं कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले, कमेंट्स में भोलेनाथ का नाम लिखे। अगर आप चाहते हैं अपनी कुंडली का विश्लेषण हमसे करवाना, जैसे जीवन में कोई तकलीफ, परेशानी या कोई प्रश्न जो आपको बेचैन कर रहा है या जो प्रश्न आपके लिए कई सारी तकलीफें क्रिएट कर रहा है, तो आप स्क्रीन पर नंबर हमारे चल रहे हैं, व्हाट्सएप पर आए, अपॉइंटमेंट ले, फिर हमसे बात कर सकते हैं। सबसे पहली बात है कि शनि के इस परिवर्तन से जीवन में बहुत सी चीज़ों में तेज़ी आएगी, खासकर उन रुकी हुई चीज़ों में तेज़ी आएगी जो बहुत दिनों से स्थिर पड़ी हुई थी, जो बिल्कुल शिथिल, जिसमें ना कुछ अच्छा हो रहा था ना कुछ बुरा हो रहा था। तो ऐसी जो भी लाइफ में रुकी हुई चीज़ें आपके जीवन में, वो सभी चीज़ों में एकदम से तेज़ी आएगी। इसलिए उस तेज़ी के लिए अभी से आप अपने मेंटल स्टेटस से तैयार रहे कि वो कोई सी भी चीज़ हो सकती है। उदाहरण के लिए अगर आपका कोई कोर्ट केस चल रहा, उदाहरण के लिए आपका ज़मीन जायदाद का विवाद चल रहा, उदाहरण के लिए आपके कहीं पैसे रुके हुए हैं वो मिलने जाएंगे। तो ये जितनी सारी सेगमेंट है, जितनी सारी चीज़ें हैं जो बहुत बिल्कुल शून्य हो गई थी कि कुछ हो ही नहीं रहा है, उन सभी चीज़ों में एक बहुत मूल तेज़ी आएगी। और तेज़ी का प्रभाव आपको शायद आने वाले 25 तारीख जो अभी आ रही है, 25 दिसंबर के बाद से लेके 7 जनवरी के बीच वो प्रभाव दिखेगा भी, और वो प्रभाव आ, मार्च, अप्रैल, मई तक आपको ऑटोमेटिकली देखने को मिलेगा और तुरंत काम आपके बन जाएंगे। दूसरी बात है कि आर्थिक तौर पर ये सबसे ज़्यादा और सबसे बड़ा परिवर्तन है, क्योंकि जो भी जातक धन के मामले में बहुत सी चीज़ों में स्ट्रगल कर रहे थे, जैसे पैसे रुकते नहीं, आते नहीं, पैसों को लेकर बहुत तनाव उनके लाइफ में होते हैं, तो ये जो ढाई वर्ष उनके लाइफ में रहेगा ये बहुत बहुत ज़्यादा सकारात्मक धन के मामले में रहेगा। इसलिए धन को सेविंग करें, धन के लिए जो भी आपसे उपाय, उपचार, नुस्खे जो हो पाए वो सभी करें और एक्स्ट्रा अवेयर रहे और खूब मेहनत करें, खूब पैसे कमाएं, रुके नहीं, थमे नहीं, सब चीज़ें बेहतर होगी, आपका हेल्थ भी आपका साथ देगा। तो ये पैसे कमाने का मौका है आपके लिए। तीसरा है कि वो जातक जिन जातकों के मन में एक डर मन में बना रहता है, ऐसा हो जाएगा, वो हो जाएगा, वो हो जाएगा, उनके लिए समय बुरा है। क्योंकि शनि का सबसे बड़ा इम्पैक्ट ये होता है कि जो चीज़ें हम मन में सोचते हैं, जो मन में डर होते हैं, वो डर सच हो जाते हैं। ये शनि का सबसे बड़ा और प्रभावशाली गुण है दोस्तों। इसलिए मेरा निवेदन है आपसे, क्योंकि उस डर के कारण आप खुद का हंड्रेड परसेंट नहीं दे पाते, आप वैसा ही रिएक्ट करना शुरू हो जाते, तो आप नहीं भी, आप निर्दोष होकर भी अपराधी जैसा आपके साथ हो सकता है। इसलिए निवेदन है कि जितने भी डर है अपने मन से वो सब निकाल दो, अभी निकाल दो, खुद को पॉजिटिव कर लो, सकारात्मक करो, शनि आपको सकारात्मक फ़ायदे देंगे। अच्छा लगा लाइक करना, कमेंट्स करना। ओम नमः शिवाय।